नमस्कार, मैं प्रिती पांडे आप सभी को महिला दिवस की धेर सारी सुपकामनाय देती हूँ और आप सभी की समक्ष लेकर आई हूँ मैं महिला दिवस की प्लक्ष में अपनी लिकित कुछ पंगतियां तो सुनते हैं मैंने क्या लिखा है नारी एक खूपसूरत क्रती प्रकती की बात सल्य इसने ममता सहन सकती रूपी गेहनों से सुशक्चित व्यक्तित वसका मा रूप में नारी है पोजी जाती फिर क्यूं वही अन रूपों में तरस्कत हो जाती हर कदम पर नारी कभी सीता तो कभी द्रौपदी बन जाती जब प्रकती देने में नहीं अंतर करती तब प्रकती की ये महत्पून करती क्यूं दोयाम हो जाती जिसके अंक से होते प्रस्पुटित नव अंकुर क्यूं वह बार बार उपेक्षित हो जाती कभी दिखावट का सामान है बनती और कहीं पाउदान बन जाती हो चाहे वो ग्यानी कितनी उसकी ना कभी सुनी जाती तुम चुप हो जाओ तुम चुप हो जाओ तुम्ही क्या पता है यह कहकर वह चुप करा दी जाती अस्तित्व की तो बात ही क्या है वह तो कहीं खो जाता है कभी मा, कभी पत्नी, कभी पहुद बस यही उसकी पहचान रह जाती है पर कटूसत यही है नहीं बनेगा कोई तुम्हारा सहारा ढूनना होगा स्वेम तुम्ही किनारा मा, पत्नी, बहुबेटी के अलावा भी एक अलग अस्तित्व है तुम्हारा पहचान तुम्हे स्वेम की बनानी होगी बन सकती हो अगर रीड़ के तुम्हारा परिवार की, बन सकती हो अगर रीड परिवार की, तो क्या तुम्हें लाठी की जरूरत होगी? तुम अगर सब कुछ हो परिवार की फिर भी अपनी जगए एक तुम्हें बनानी होगी इस समाज के विकास में तुम्हें अपनी भूमे का निभानी होगी करो स्वयम को मजबूत इतना कि तुम भी नीव की इट बन जाओ निकलो पाहर अंधेरे से तुम जो तिर्मान पुझ बन जाओ जीवन तुम्हारा भी है उपियोगी जीवन तुम्हारा भी है उपियोगी यह एसास सबको कराओ भटकाओ गर हो जीवन में तुम नई दिशा उसे दिखाओ तुम नारी हो तुम नारी हो तुम नारी बन कर दिखाओ प्हुर्ण नारी हो तुम नारी हो तुम नारी हो तुम नारी छिखाओ